आज की कहानी है, कैसे एक विदेशी लड़की ने इंडिया घूमने आए तो उनके कैसे बुरा बर्ताव किया गया। आइए कहानी के माध्यम से पूरी जानकारी जानने की काम करते हैं। इससे पहले कि अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो कहानी है, झारखंड राज्य का एक जिला है, दुमका, उसी का ही एक थाना लगता है। हंसडीहा दरअसल बात कर रहा हूं। एक मार्च 2024 की रात लगभग दस बजकर तीस मिनट बजे के आसपास गांव कुरमा हाट के पास दो अंग्रेज एक महिला होती है, एक पुरुष होते हैं, वह खड़े हुए थे। इसी बीच में पुलिस की पेट्रोलिंग गाड़ी निकल रही थी और पेट्रोलिंग गाड़ी की जो लाइट उन दोनों पर पड़ती है, अंग्रेज और महिला पर पड़ती है, तब तो अभी वो गाड़ी रोकते हैं। वो रो रहे थे, रोते रोते कुछ बताने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन वह जो पुलिस वाले होते हैं वह समझ नहीं पा रहे थे कि आखिरकार वह क्या कहना चाहते हैं, क्या नहीं कहना चाहते हैं। जो महिला अंग्रेज होती है वह बार बार अपने चेहरे की तरफ हाथ करती थी, कभी हाथों की तरफ इशारा करती थी। इसी तरह से वह कुछ बताने की कोशिश कर रही थी। उन्हें देख के साफ अंदाजा लग रहा था कि वह घायल हो चुके थे, चोटिल हो चुके थे, उनके शरीर के अलग अलग हिस्सों पर चोट के निशान दिखाई दे रहे थे। तभी पुलिस वालों ने इस मामले को गंभीरता से लिया और गंभीरता से लेने के बाद सराया हाट एक सीएचसी केंद्र होता है, वहां पर इन दोनों को लेकर जाते हैं। इस जिले के जो एसपी साहब होते हैं, उन एसपी साहब को सूचना दी जाती है कि एक अंग्रेज है, एक महिला और पुरुष, यह दोनों यहां पर इनके साथ कुछ हुआ है, यह कुछ कहना चाहते हैं, समझ नहीं आ रहा है। रात के एक बजकर तीस मिनट बजे के आसपास उस जिले के एसपी को खबर लगती है। तुरंत वो मौके पर पहुंचते हैं और वह आने के बाद अब उनसे समझने की कोशिश कर रहे थे। समझने के बाद पता चलता है कि कुरमा हाट में इस महिला अंग्रेज और पुरुष ने एक एक अस्थायी टेंट बनाया हुआ था और टेंट बनाने के बाद कि कुछ इस तरह का जिस तरह का बराबर में फोटो लगा हुआ है। ये इस जगह का फोटो नहीं है, लेकिन फोटो किसी दूसरी जगह का है। लेकिन यह जो महिला अंग्रेज है, मैं इसी की कहानी आपको सुनाने जा रहा हूं। दरअसल जैसे ही ये रात के सात या आठ बजे के आसपास इन्होंने अपना स्थायी टेंट लगाया। टेंट लगाने के बाद पति और पत्नी दोनों इसके अंदर सो रहे थे। कुछ वक्त बीतता है, आधा एक घंटे के बाद लगभग सात लड़के आते हैं। सात लड़के आने के बाद टेंट के अंदर जाते हैं और इस महिला और पुरुष को के साथ बेवजह मारपीट करना शुरू कर देते हैं। वो समझ नहीं पा रहे थे कि आखिरकार कौन पीट रहा है, क्यों पीट रहा है। वह जब समझ नहीं पा रहे थे तब उन्हें और ज्यादा पीटा जाता है ताकि वह शोर न मचाए और उनको इशारा कुछ इस तरह से किया गया था कि तुम्हें बोलना नहीं है, यानी कि वह चुप रहते हैं।
खामोश रहते हैं। इसके बाद फिर सातों मिलकर इस महिला के साथ बारी बारी से बलात्कार करते हैं और उसको खूब पीट पीटते हैं, उसके पति को भी खूब पीटते हैं। पीटने के बाद जब उनकी हसरत पूरी हो जाती है, उस हसरत को पूरी करने के बाद वह वहां से भाग जाते हैं। वह महिला रोती रहती है, गिड़गिड़ा रहती है, उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करें, कोई अपना नहीं, वह विदेशी नागरिक होते हैं। समझ नहीं आ रहा था कि अब रात में जाएं तो कहां जाएं। रात दस बजकर तीस मिनट बजे के आसपास सड़क के किनारे खड़े होकर वो रो रहे थे। तभी पेट्रोलिंग पुलिस की जब गाड़ी यहां से गुजर रही थी, उस पेट्रोलिंग गाड़ी पुलिस की जब नजर पहुंचती है, तब इन्हें वहां से ले जाते हैं सीधे सीएचसी। वहां जाने के बाद एसपी जो पूरी कहानी सुनता है तो एसपी को बड़ा आश्चर्य होता है। अब इसके बाद इनका इलाज चल ही रहा था। इलाज चलने के दौरान ही जो महिला होती है, दरअसल वह ब्राजील की रहने वाली होती है, जिसका नाम फर्नाडा होता है। उम्र लगभग उसकी 28 साल के आसपास होती है। उसके पति का नाम होता है विसेंट, जो कि स्पेन का एक ग्रेनेडा एक शहर है। वह वहां के रहने वाले होते हैं। महिला की उम्र लगभग 28 साल, उसके पति की उम्र चौंसठ साल के आसपास होती है। दोनों ने फैसला लिया था कि हम दुनिया घूमेंगे, यानी कि वो दुनिया की सैर करने के लिए अब से लगभग पांच साल पहले निकल जाते हैं। और जब यह निकलते हैं तो Iran, Iraq, Turkiye, Saudi Arab, Italy, Georgia, Afghanistan, India, यानी कि जुलाई 2023 को इंडिया में प्रवेश करते हैं। लद्दाख में एंट्री करने के बाद कन्याकुमारी तक जाते हैं। दोनों के पास बाइक होती है और पूरे हिंदुस्तान के अलग अलग हिस्सों में घूमते हुए ये इसी तरह से अपना सफर पकड़ते हैं और इनको जाना था। यहां से पश्चिम बंगाल के रास्ते नेपाल जाना था और नेपाल जाने के बाद यहां से यह सीधा आगे ऑस्ट्रेलिया की तरफ निकल निकलना था। लेकिन 1 मार्च 2024 की रात को जब शाम हो जाती है, लगभग सात सात बजकर तीस मिनट बजे के आसपास झारखंड प्रदेश के जिला दुमका के हंसडीहा एक थाना लगता है। उसी का गांव था कुरमा हाट। वहां पर टेंट बनाकर रुक जाते हैं, क्योंकि पांच साल से सफर कर रहे थे। एक लाख सत्तर हजार किलोमीटर का सफर इन्होंने पिछले पांच साल में तय किया था। हर देश, चाहे वो पाकिस्तान हो, चाहे वो ईरान हो, इराक हो, जॉर्जिया हो, अफगानिस्तान हो, सभी देशों की यात्राएं करते करते इंडिया के हिस्से में घूम के एक या दो दिन के बाद वो इंडिया छोड़ने ही वाले थे कि उनके साथ जिस तरह की दरिंदगी होती है, जिस तरह की घटना होती है, वो वाकई अपने आप में शर्मसार कर देने वाली थी। इन्होंने इस घटना का उल्लेख अपने और देखते ही देखते लोगों लोग इंडिया के उस जगह के बारे में, उस घटनास्थल के बारे में, उन पापियों के बारे में, उन दरिंदों के बारे में बुरा बुरा कहना शुरू कर देते हैं।
साथ ही कहते हैं कि जिले की पुलिस की प्रदेश की पुलिस की नैतिक जिम्मेदारी बनती है कि इस अंग्रेज महिला और पुरुष के साथ हाक इस अग्रज महिला और पुरुष का साथ जो कुछ भी हुआ है, जल्द से जल्द उनको न्याय दिलाने की कोशिश की जाए, क्योंकि भारत में ऐसा किसी के साथ नहीं होता है। यहाँ अतिथि देवो भव की नीति है, यहाँ मेहमान को देवता का रूप दिया जाता है, देवता की तरह समझा जाता है, लेकिन जो मेहमान के साथ हुआ है, बलात्कार हुआ है, वह वाकई बहुत ही भयानक घटना है, जिससे कि इंसानियत पूरी तरह से शर्मसार हो चुकी है। जब यह घटना सोशल मीडिया पर लगातार तैर रही थी, तब इस जिले के एसपी पीताम्बर सिंह खैर व उन्होंने अपनी टीम लगाई और साथ में से चार लोगों को पकड़ने का वह दावा कर रहे हैं कि कह रहे हैं कि हमने चार लोगों को गिरफ्तार कर लिया है। महिला का एक का बयान भी दर्ज करा दिया गया है। कोर्ट के अंदर और जितनी जल्दी हो सकेगा सभी आरोपियों को गिरफ्तार करने के बाद जेल भेजा जाएगा और कम से कम समय में चार शर्त लगाकर अदालत से इन्हें बड़ी से बड़ी सजा दिलाने की बात की जाएगी, ताकि पूरी दुनिया में भारत की एक जो पहचान है अच्छी, उसकी संस्कृति को लेकर वह हमेशा बनी रहे और ऐसे दरिंदों को सजा मिल सके। दोस्तों, इस वीडियो से किसी को भी डराना या धमकाना नहीं, बल्कि आपको जागरूक करना है और आप सचेत रहें, सतर्क रहें। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर करें, साथ ही अपने प्यारे हाथों से Julm ki duniya चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं रोज एक नई सच्ची कहानी लेकर आते हैं। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें। कहानी सुनने के लिए धन्यवाद।